नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है। आज इस क्लास में हम वैश्वीकरण के बारे में चर्चा करेंगे, लेकिन वैश्वीकरण की चर्चा करें उससे पहले आज दो महत्वपूर्ण दिवस है। एक महाशिवरात्रि है, तो सभी को महाशिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और इसी प्रकार से आज इंटरनेशनल वुमेन डे भी है, तो उसी की सबको बहुत सारी शुभकामनाएं। तो थोड़ी सी चर्चा हम इंटरनेशनल वुमेन डे पे डाल लेते हैं कि इसके पीछे का इतिहास क्या है, क्योंकि करंट अफेयर में ये चीजें हैं वो पूछ ली जाती है। तो अगर हम इसके इतिहास की बात करें तो इसके इतिहास को दो कहानियों से जोड़ा जाता है। एक कहानी है वो अठारह सौ सत्तावन की है, दूसरी कहानी है वो 1908 की है। दूसरी कहानी है वो 1908 की है। इन दो कहानियों के साथ इंटरनेशनल वुमेन डे को जोड़ा जाता है। दोनों का स्थान एक ही है, वो है न्यूयॉर्क। तो कहते हैं कि न्यूयॉर्क के अंदर महिला कपड़ा मिल में जो काम कर रही थी, उन्होंने अपने काम के घंटे कम करने के लिए, वेतन वृद्धि के लिए आंदोलन किया था अठारह सौ सत्तावन में, और यहां से जो महिलावादी आंदोलन है उसकी शुरुआत मानी जाती है। तो एक कारण इसको मानते हैं कि इस दिन का ऐतिहासिक महत्व है। कुछ लोग कहते हैं कि 1908 के अंदर महिलाओं ने एक अपने अधिकारों के लिए परेड निकाली थी न्यूयॉर्क के अंदर। उस दिन दोनों ही ये घटनाएं हैं कि 8 मार्च को हुई थी, तो इस दोनों का ही जो महत्व है वो <clears throat> 8 मार्च को विशेष महत्व है। तो इस ऐतिहासिक महत्व को देखते हुए उन्नीस सौ पिचहत्तर को 1975 को संयुक्त राष्ट्र संघ ने औपचारिक रूप से, इसके पीछे कहानियां जो भी है तो ये इतने मायने नहीं रखती क्योंकि ये अनऑफिशियली स्टोरीज है, तो एग्जाम में ये नहीं पूछी जाती है। एग्जाम में पूछा जाता है कि महिला दिवस कब प्रारंभ हुआ था, तो कब प्रारंभ हुआ था, तो 1975 को संयुक्त राष्ट्र संघ ने 8 मार्च के ऐतिहासिक महत्व को देखते हुए इस दिन अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाने की घोषणा है वो की थी। और 1975 को ही अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष घोषित किया गया। कौन सा वर्ष घोषित किया गया? अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष। विशेष कॉन्फ्रेंस हुई थी इनकी। और अठारह सौ सॉरी उन्नीस सौ पिचहत्तर से पिचासी तक है इसे अंतर्राष्ट्रीय महिला दशक घोषित किया गया। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की शुरुआत की या इसकी घोषणा कब हुई थी? 1975 के अंदर। 1975 को अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष के रूप में मनाया जाता है और 75 से 85 का जो दशक है वो अंतर्राष्ट्रीय महिला दशक के रूप में मनाया जाता है। और 2001 को राष्ट्रीय महिला सशक्तिकरण वर्ष बनाया जाता है। 2001 को राष्ट्रीय महिला सशक्तिकरण वर्ष बनाया जाता है। तो ये बात थी इंटरनेशनल वुमेन डे की, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की। अब बात आती है कि राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है। राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय महिला दिवस है वो 19 फरवरी को मनाया जाता है। 19 फरवरी 2011-12 के अंदर इसकी घोषणा हुई थी। ये भारत की प्रथम महिला गवर्नर सरोजनी नायडू, जिसे कोकिला के नाम से जाना जाता है, <clears throat> गायिका रही है, तो इनके जन्मदिन को देखते हुए राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है 13 फरवरी को। अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष मनाया जाता है 8 मार्च को। राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है 24 जनवरी को। तो इनकी तो देखो कोई थीम नहीं होती है, राष्ट्रीय महिला दिवस की कोई थीम नहीं है, लेकिन इंटरनेशनल वीमेन डे जो होता है उसकी एक थीम होती है। तो अब की 2024 में इसकी थीम क्या है? महिलाओं में निवेश, समृद्धि में तेजी, ये इसकी थीम है। और जो अभियान चलाया जा रहा है उस अभियान की थीम है इंस्पायर इंक्लूजन, समावेशी रूप से प्रेरित करना। तो ये अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय महिला दिवस की कहानियां हैं। और कहा जाता है कि 1908 के अंदर ये न्यूयॉर्क के अंदर महिलाओं की परेड हुई थी अधिकारों को लेकर, विशेष तौर से जो काम काजी महिलाएं थी उनके लेकर। और इस दिन 1909 को 8 मार्च को ही अमेरिका की सोशलिस्ट पार्टी ने महिला दिवस मनाने की घोषणा की थी। और कहते हैं कि सबसे बड़ा जो योगदान था वो 1910 के अंदर क्लारा केटलिन का था। क्लारा केटलिन ने महिला अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के लिए विशेष प्रयास किया, तो इसलिए इनके जनक के तौर पे क्लारा केटलिन को भी जाना जाता है। और 1913 के अंदर इसकी नियमित है वो शुरुआत हो गई थी, लेकिन ये सब है वो उनको कोई ऑफिशियली दर्जा प्राप्त नहीं है। ऑफिशियली दर्जा प्राप्त है वो 1975 के अंदर संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ के द्वारा जब इसकी घोषणा की गई थी, इसको ही है। और तो ये हो गया। इसमें आपको एक कलर दिखाई दे रहा होगा, पर्पल कलर, बैंगनी कलर, तो ये महिला शक्ति का प्रतीक माना जाता है। जो पिंक कलर है वो नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस को जो विशेष कलर पहचान दी जाती है वो बैंगनी कलर को दी जाती है। एक जो हमारा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है sociology classes in hindi के नाम से, sociology classes in hindi के नाम से, तो उसका ये लोगो है।
तो इसमें जो भी जितने भी हमारे कोर्स उपलब्ध हैं उन सब पर 25% ऑफ है वो रखा गया है। वैसे अब कम रखे हैं हमने प्राइस, फिर भी इस अवसर पर ये 2-3 दिन ऑफर ये चलने वाला है। तो अगर आप मन बना रहे हैं तो अभी अच्छा ऑप्शन है, कम 25% कम दरों में आपको कोर्स है वो उपलब्ध हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं मुख्य रूप से जो आज का हमारा टॉपिक है वैश्वीकरण, भूमंडलीकरण पे। तो Globalization एक ऐसा टॉपिक है जिसपे जितना बोला जाए उतना ही कम पड़ेगा और इसको समझना थोड़ा सा जटिल है। इसके प्रभाव और इसके कारणों को जानने की कोशिश करें तो बहुत सारे प्रभाव, बहुत सारे कारण है। तो आज इस क्लास में हम लगभग दो क्लासों में ये होगा, इसका अर्थ, परिभाषा, आयाम कौन कौन से हैं, धार्मिक आयाम है, सांस्कृतिक आयाम है, सामाजिक आयाम है, राजनीतिक आयाम है, कारण क्या है, प्रभाव क्या है, इसके सकारात्मक प्रभाव भी है, नकारात्मक प्रभाव भी है, इसके चरण किस प्रकार से आया है, तो इन सब पे हम चर्चा करने वाले हैं। तो ये कुल दो क्लासें होगी, वैश्वीकरण पार्ट वन और पार्ट टू। तो, तो वैश्वीकरण एक जटिल अवधारणा है, आसान नहीं है इसको समझना। एक हमारे पे क्या प्रभाव वैश्वीकरण का है, कौन सा स्थानीय प्रभाव है, ये सब बड़ा मुश्किल काम है और बहुआयामी अवधारणा है। इसके बहुत सारे आयाम हैं। जीवन के, समाज के हर पक्ष को वैश्वीकरण ने प्रभावित किया है। सुबह उठने से लेकर शाम के सोने वक्त तक, खाने से लेकर पहनने तक, संस्कृति से लेकर राजनीति तक, अर्थशास्त्र से लेकर मनोविज्ञान तक, सबको इसको प्रभावित किया है। तो सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक संबंधों का जो इसमें विस्तार होता है स्थानीय स्तर से लेकर वैश्विक स्तर तक होता है। तो कोई सामाजिक चीज है, किसी देश की चीज है, वो पूरी दुनिया में फैल जाती है। राजनीतिक संबंध होते हैं, एक देश के अंदर कुछ भी घटना घटित होती है पूरी दुनिया में फैल जाती है। आर्थिक होता है कि अगर ईरान का युद्ध चलता है तो पूरी दुनिया उससे प्रभावित होती है। तो एक स्थानीय स्तर से लेकर किसी भी चीज का वैश्विक प्रभाव विस्तार ही वैश्वीकरण है। तो ये तीन प्रक्रियाएं थी जो एक साथ आई थी, जिनको हम जानते हैं एलपीजी, एलपीजी के नाम से जानते हैं। उनमें से ही एक वैश्वीकरण है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और जी का मतलब Globalization. तो इन प्रक्रियाओं में से ही एक प्रक्रिया है वो हमारी वैश्वीकरण है। और यूं कहें कि इन दोनों की वजह से वैश्वीकरण को और ज्यादा गति मिली है। कुछ लोग तो मध्यकाल के अंदर भी वैश्वीकरण को खोजने का प्रयास है वो करते हैं, लेकिन जो आधुनिक वैश्वीकरण की हम बात करते हैं, जो उदारीकरण के बाद में आया है, प्राइवेटाइजेशन से प्रभावित रहा है, तो इसकी शुरुआत है भारत के अंदर कम से कम 1980 के दशक जो अंत था उससे शुरुआत हो चुकी थी।
1980 के दशक में उर्दार्ध में, यानी 1985 के बाद के भाग में भारत में ये प्रक्रिया शुरू हो चुकी थी। तो अगर आता है तो 1980 के दशक के कुछ अंतिम स्टेज में ये प्रक्रिया भारत में हो गई थी। अगर सही मायने में हम सही मायने में देखें तो भारत के अंदर जो उदारीकरण और जो प्राइवेटलाइजेशन था, निजीकरण था, उसके बाद से वैश्वीकरण को गति मिली है। उसकी शुरुआत होती है 24 जुलाई 1991 को, जब मनमोहन सिंह जी उस समय वित्त मंत्री थे, नरसिंहा पी नरसिम्हा राव उस समय देश के प्रधानमंत्री थे। तो उनके काल के अंदर ये बजट पेश किया गया था, जब भारत का जो विदेशी मुद्रा भंडार था वो एक अरब डॉलर से भी कम रह गया था। तब भारत ने, उससे पहले भारत स्थानीय स्तर पे विदेशी व्यापार पे बहुत सारे प्रतिबंध लगाए हुए था, व्यापार भारत में करना आसान नहीं था, खुला व्यापार नहीं था। तो उस समय इस बजट के अंदर भारत को विश्व बाजार के लिए खोल दिया गया, उदार बना दिया गया, प्राइवेटलाइजेशन को बढ़ावा दिया गया और उसके बाद से तेजी से बढ़ रहा है, रोकने का नाम ही नहीं ले रहा है। अगर हम इसको भारतीय अर्थ में देखें तो भारत के अंदर एक बहुत अति प्राचीन काल से एक बात चलती रहती है, वसुदेव कुटुंब कुटुंबकम, यानी पूरा विश्व ही अपना परिवार है, कुटुंब है, परिवार है। तो ये भी वैश्वीकरण भी उसी प्रकार की एक अवधारणा है, लेकिन ये एक सकारात्मक अवधारणा क्या है, वसुदेव कुटुंबकम की अवधारणा एक सकारात्मक अवधारणा है। हम पूरी दुनिया का कल्याण चाहते हैं। वैश्वीकरण में पूरी दुनिया का कल्याण नहीं है, खुद का कल्याण चाहते हैं। अगर विश्व का अन्य भागों का कल्याण होता है तो वो उसका अप्रत्यक्ष परिणाम है, प्रत्यक्ष परिणाम नहीं है उसका। तो आज हम देखते हैं कि हमने एक कोई महामारी होती है वो पूरी दुनिया में फैल जाती है, जैसे कि कोरोना के दौरान हमने देखा वैश्विक खेल है, वैश्विक है, इस प्रकार की प्रतियोगिताएं ही वैश्वीकरण को बढ़ावा ही देते हैं। तो अब अगर हम बात करें कि वैश्वीकरण, उस पर हम चर्चा करेंगे कि ये इसकी शुरुआत कब से होती है, इसके चरण कौन से हैं। लेकिन जो अवधारणा के रूप में जब हम वैश्वीकरण की बात करते हैं तो वैश्वीकरण प्रक्रिया का परिणाम है, करण का मतलब प्रक्रिया है एक। देखो कुछ समाज, एक तो होता है वाद और एक होता है करण। तो करण का अर्थ होता है प्रक्रिया, वाद का अर्थ होता है विचारधारा। तो वैश्वीकरण विचारधारा नहीं है, एक प्रक्रिया है, और प्रक्रिया होती है वो हमेशा लंबी ही चलती है। तो एक लंबी प्रक्रिया है, इसमें हजारों चीजें मिली हुई है, तो किसी एक को हम इसका, इस अवधारणा का श्रेय नहीं दे सकते। और जब हम अर्थशास्त्र में मैंने पढ़ने की कोशिश की वैश्वीकरण को, तो अर्थशास्त्र में वैश्वीकरण के जनक किसी और को माना जाता है, राजनीति में वैश्वीकरण का जनक किसी और को माना जाता है। तो हम यहाँ बात कर रहे हैं samajshastra की, तो samajshastra में वैश्वीकरण की एक अवधारणा के तौर पे जनक माना जाता है, वो माना जाता है रॉबर्टसन को। किस किन को माना जाता है? रॉबर्टसन को धारणा का जनक माना जाता है। इनकी पुस्तक थी उन्नीस सौ बानवे में globalization social theory and global culture. Social theory सामाजिक सिद्धांत एवं वैश्विक संस्कृति। तो ये उन्नीस सौ बानवे में Globalization को लेकर लिखी पुस्तक है। Globalization को लेकर पहली पुस्तक है। इससे पहले इन्होंने विचार प्रकट कर दिए थे, लेकिन Globalization के नाम पे ये इनकी पहली पुस्तक है, इसलिए इनको फादर ऑफ Globalization के नाम से भी जानते हैं। इनके साथ में ही थे सह विचारक ही रहे हैं इनके ऑक्टेवियो ईरानी। इन्होंने उन्नीस सौ पचानवे में पुस्तक लिखी थी। ये ब्राजील के थे। किसके थे? ये ब्राजील निवासी थे। तो ये ब्राजील भाषा में इनकी पुस्तक लिखी थी टियोराज डी ला Globalization. तो हिंदी में हम इसको कहेंगे थियरी ऑफ Globalization, वैश्वीकरण के सिद्धांत। तो ये इसके प्रारंभिक विचारक है रॉबर्टसन और ऑक्टेवियो इयानी। और इन्हीं के साथ में एक नाम और आता है वेलकम वाटर्स का, जिन्होंने उन्नीस सौ पचानवे में Globalization पुस्तक लिखी। तो Globalization के लेखक कौन है? तो वाटरसन भी Globalization नामक पुस्तक के लेखक है। और इनकी पूरी पुस्तक का नाम था Globalization सोशल थियरी कल्चर। तो इससे पहले उन्नीस सौ इक्यानवे में ग्लोबल सिटी नामक पुस्तक लिखी थी सास्किया सासेन ने। ग्लोबल सिटी, वैश्विक गांव। और इससे पहले 1960 के दशक में ग्लोबल विलेज का प्रयोग किया था सर्वप्रथम मार्शल मेलक्यूहान ने, कनाडा के लेखक थे। तो ग्लोबल विलेज, ग्लोबल सिटी, फिर Globalization, तो ये एक प्रक्रिया है। तो देखो, जब हम पीजीटी लेवल की बात करते हैं तो पीजीटी में भी ये वैश्वीकरण का टॉपिक आता है। और पिछली बार बिहार पीजीटी का एग्जाम था, राजस्थान पीजीटी का एग्जाम है, उनमें पूछा गया था। तो उनमें चीज़ें ज़्यादा है वो गहराई से नहीं पूछी जाती है, उनका यहाँ से काम चल जाता है। लेकिन जब हम UGC-NET की या Assistant Professor के किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होते हैं तब हमें प्रत्येक चीज़ को डिटेल में पढ़ना होता है। तो उनका तो सर से काम चल सकता है, यहीं से भी काम है वो चल सकता है। तो इसके लिए हम और गहराई में इसको पढ़ेंगे। तो पिछली बार आया था कि वैश्विक गांव ग्लोबल विलेज की अवधारणा किसने दी थी। हो सकता है अब की बार पूछ लिया जाए कि ग्लोबल सिटी की अवधारणा किसने दी। तो परिभाषाओं की बात करें तो रो, रोनाल्ड रॉबर्टसन जो इसके जनक भी माने जाते हैं, तो इन्होंने एक लाइन में अगर हम इनकी परिभाषा को रखें तो इन्होंने कहा कि दुनिया का सहपीड़न, संकीर्ण, सुकुड़ना और समग्र रूप से दुनिया की चेतना का चेतना की तीव्रता, यानी दुनिया सिकुड़ रही है, और दुनिया की चेतना में तीव्रता आ रही है। तो इसको यूं कहेंगे कि वैश्वीकरण की प्रक्रिया आधुनिकीकरण एवं आधुनिकवाद से जुड़ी हुई है। तो ये विश्व सिमटने यानी विश्व के सिमटने एवं एक एक विश्व की चेतना को इंगित है। तो ये परिभाषा सेम ही बात है, दोनों की दोनों बातें एक जैसी है, दोनों की दोनों बातें एक जैसी है, लेकिन थोड़ा सा अंतर है। तो दोनों ही एग्जाम में एक ही बात है, विश्व दुनिया का संपीड़न, फिर एक एक विश्व की चेतना या समग्र रूप से एक साथ, एक एक यानी एक साथ दुनिया की चेतना में तीव्रता आना, ये रॉबर्टसन की परिभाषा है। तो शायद आपको अच्छी तरीके से याद रह जाएगी। मेलकम वाटरसन ने इसकी परिभाषा कही कि वैश्वीकरण को एक ऐसी सामाजिक प्रक्रिया के रूप में परिभाषित कर सकते हैं जिसमें सामाजिक पहलुओं पर, सामाजिक सांस्कृतिक पहलुओं पर भौगोलिक सीमाओं के बंधन कमजोर हो जाते हैं। सामाजिक सांस्कृतिक पहलुओं पर भौगोलिक सीमाओं के बंधन कमजोर हो जाते हैं, यानी जो सामाजिक सांस्कृतिक आयाम है, पहलू है, रिलेशन है, संबंध है, तो उसमें अब भौतिक सीमाएं, भौगोलिक सीमाएं का जो बंधन था वो बंधन दूर हो चुका है। अब पाकिस्तान और भारत के लोग हैं, हो सकता है वो फेसबुक पे या व्हाट्सएप के माध्यम से एक दूसरे के साथ संपर्क करते हों, वैसे नहीं जा सकते, वैसे तो एक व्यक्ति उधर से जा आ भी नहीं सकता, वीजा भी प्रक्रिया लगभग ठप ही है अपनी और दोनों देशों के बीच में था। लेकिन अब ये है, अब कोई ऐसा बंधन नहीं है कि वो एक दूसरे के सामाजिक रूप से संपर्क में नहीं आएंगे। तो दुनिया में किसी भी कोने में व्यक्ति बैठा हुआ किसी भी कोने से बातचीत कर सकता है, सामाजिक संबंध स्थापित कर सकता है, मित्रता बना सकता है, वैवाहिक संबंध बनाए हैं। अभी पिछले साल इधर से सीमा, उधर से सीमा इधर आई थी, इधर से भी एक महिला उधर गई थी, तो वो कहीं ना कहीं वैश्वीकरण का ही परिणाम है। तो इसमें संचार साधनों की बहुत बड़ी भूमिका रहती है। तो सामाजिक सांस्कृतिक पहलुओं में सामाजिक भौगोलिक सीमाओं के बंधन कमजोर हो जाते हैं। ये परिभाषा किन की है? वाटरसन की है। गिडेंस क्या कहते हैं? गिडेंस कहते हैं विश्व में सामाजिक आर्थिक राजनीतिक संबंधों में बढ़ती हुई आत्मनिर्भरता को ही वैश्वीकरण कहते हैं। यहाँ पे दो चीजें है, वैश्वीकरण क्या है? आत्मनिर्भरता है। सबसे मैं इनकी जो कीवर्ड है गिडेंस का वो क्या है? आत्मनिर्भरता। विभिन्न देशों के बीच में आत्मनिर्भरता ही वैश्वीकरण है। अब ये आत्मनिर्भरता किस प्रकार की है? सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक। सांस्कृतिक इसमें इन्होंने नाम नहीं दिया है।
तो देखो कई बार इस प्रकार से आ जाता है कि, कि वैश्वीकरण के किन पक्षों का या किस प्रकार की आत्मनिर्भरता की बात है वो गिडेंस ने नहीं की, सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक और आर्थिक या धार्मिक आ सकता है। नेट में इस प्रकार से आते हैं कि निम्नलिखित में से किस प्रकार की आत्मनिर्भरता की बात है वो गिडेंस करते हैं। नंबर एक सामाजिक, नंबर दो सांस्कृतिक, नंबर तीन राजनीतिक, नंबर चार आर्थिक, नंबर पांच धार्मिक। तो उनमें से बताइए तो फिर क्या हो जाएगा अपना एक, तीन और चार, इस प्रकार से। और साथ में कहते हैं कि वैश्वीकरण समय और स्थान की बाधाओं को समाप्त कर, वैश्वीकरण समय और स्थान की बाधाओं को समाप्त कर राष्ट्र राज्यों के मध्य निर्भरता एवं एकीकरण की प्रक्रिया है। तो ये वैश्वीकरण है। तो आप कोई भी एक डेफिनेशन उठा सकते हैं। मुझे बहुत परेशानी आती थी वैश्वीकरण के अंदर। वैश्वीकरण पता है कि क्या है, लेकिन इसको परिभाषित करना बड़ा मुश्किल काम है। तो आप कोई भी परिभाषा है वो ले सकते हैं इनकी। उलरिच बेक ने क्या कहा कि ये न केवल स्थानीय समाज तक पहुंचता है बल्कि हमारे निजी जीवन में भी दखल देता है। तो इसको निजी जीवन में दखल के रूप में उलरिच बेक ने लिया है, इसलिए वो रिस्क सोसाइटी की बात है वो करते हैं। उलरिच बेक किसकी बात करते हैं? रिस्क सोसाइटी की बात करते हैं, वो इसीलिए करते हैं। मेघराज देसाई, इनका मुख्य रूप से आर्थिक आयाम है ये। जब मैंने अर्थशास्त्र को पढ़ने का प्रयास किया तो उसमें कुछ और ही मिल रहा था, तो वहां जाने की जरूरत नहीं है। फिर भी मैं लिख रहा हूं, कोई बड़ी याद रहे तो ठीक है, नहीं है चल जाएगा, रखने की ज्यादा जरूरत नहीं है। वैश्वीकरण बढ़ती हुई पारस्परिक आत्मनिर्भरता और विश्व की अनेक अर्थव्यवस्थाओं का एकीकरण है। तो ये तो इसकी प्रमुख डेफिनेशन हो गई, अर्थ आ गया। अब हम बात करें इसकी विशेषताएं क्या है। विशेषताएं बहुत सारी विशेषताएं हैं, फिर भी कोशिश की है कि कुछ प्रमुख विशेषताओं का हम जिक्र यहाँ पे करें। तो ये क्या है? विचार, पूंजी, श्रम, वस्तु, सेवाओं का विश्वव्यापी प्रवाह है। ये विचारों का प्रवाह है। आज भारत के अंदर, शहरों के अंदर लेट मैरिज या double income no kids, double income no kids, DINK की बात है वो चल रही होती है। तो ये अमेरिका से विचार आता है। अभी पूंजी का प्रवाह है, शेयर मार्केट में हम देखते हैं कि विदेशी आते हैं, निवेश करते हैं। श्रम है, भारत के लोग हैं वो अलग अलग देशों में जाकर काम करते हैं या अन्य लोगों के देश भारत में आते हैं। वस्तु है, सेवाओं का, आजकल तो हम फ्रूट देखते हैं वो भी विदेशों से आते हैं। तो इस प्रकार इन सब का क्या हो गया, विश्वव्यापी प्रवाह हो गया, अप डाउन हो गया।
और इसके बहुत सारे आयाम होते हैं, राजनीतिक आयाम है, आर्थिक है, सांस्कृतिक है, सामाजिक आयाम है। यह विश्वव्यापी संस्कृति या संस्कृति का सहजातीयकरण है। इसमें धीरे धीरे संस्कृति क्या हो रही है कि सहजातीयकरण हो रहा है, संस्कृति का कल्चर है वो एक जैसा होता जा रहा है। अब हम शर्ट पहन रखी है, शायद ये पहले नहीं थी अपनी संस्कृति के अंदर, नहीं होगा, जींस नहीं होगा, पैंट नहीं होगा, या महिलाएं जो और कुछ भी पहनती है आज मॉडर्न ड्रेस जो पहनती है वो नहीं होगी। आज हम पिज्जा खाते हैं, तो ये खाना पीना पहनावा सब कुछ वैश्विक हो रहा है। आज मैकडोनाल्ड का जो शोरूम है वो छोटे छोटे शहरों में भी खुल रहा है। तो ये सब चीजें आ रही है। तो ये क्या है, सहजातीयकरण हो रहा है। तो इस पे आरोप ये भी लगते हैं कि ये जो संस्कृति का ये विकासशील देशों की संस्कृति नहीं है, ये संस्कृति जो सहजातीयकरण है वो क्या है, पश्चिम देशों की संस्कृति है, विकसित देशों की संस्कृति है। तो इसे जो लोक कल्याणकारी राज्य है वो न्यूनतम हस्तक्षेप हो रहा है। जो लेज लेस लेयर फेस लेयर लेस या पता नहीं लेयर फेज की बात है वो की जा रही थी एडम स्मिथ के द्वारा, अहस्तक्षेप की नीति, वो ज्यादा से ज्यादा उसका स्वरूप हो रहा है। तो लोक कल्याणकारी राज्य है वो अपनी भूमिका कम करते जा रहे हैं। अब शिक्षा स्वास्थ्य जैसी बुनियादी चीजें भी प्राइवेटलाइजेशन हो रहा है। तो इसमें उपभोक्तावादी संस्कृति का प्रभुत्व है वो काफी बढ़ रहा है और विभिन्न आर्थिक और राजनीतिक संगठनों का, निगमों का, इंटरनेशनल बहुराष्ट्रीय कंपनियों का उदय हो रहा है, बाजार का प्रभुत्व है हो रहा है। तो मुख्य रूप से जो सबसे अधिक इसका प्रभावशाली आयाम है वो आर्थिक है, राजनीतिक भी है, सामाजिक भी है, सांस्कृतिक है, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण प्रभावशाली कारक है वो क्या है, आर्थिक आयाम है इसका। क्योंकि दुनिया के अंदर मार्क्स ने कहा भी कि जो चीजें बुनियाद है वो क्या है, अर्थव्यवस्था ही बुनियाद है। तो वैश्वीकरण के कारण, प्रभाव एवं आयाम की अगर हम बात करें तो कारणों की बात करें तो पहले कारण जान लेते हैं, फिर प्रभाव जान लेते हैं, फिर वैश्वीकरण के आयामों पर चर्चा करेंगे, फिर चर्चा करेंगे। अगली जो क्लास होगी उसमें हम ग्लोबल विलेज क्या है, ग्लोबल सिटी क्या है और इसके महत्वपूर्ण तथ्य कौन से हैं, रिलेटेड बुक्स कौन सी है, इन पे चर्चा करेंगे। तो कारण क्या है, सूचना एवं संचार का विस्तार, सूचना एवं संचार साधनों का विस्तार। तो इसमें मैं एक चीज और जोड़ना चाहूंगा, यातायात के साधनों का विस्तार। इन दो ने, यातायात के साधनों ने और सूचना संचार के साधनों ने सबसे बड़ा योगदान दिया है। यातायात के साधनों में तीव्र गति से दुनिया के एक दूसरे देशों में आना जाना आसान हो गया, व्यापार हो गया, श्रम का जो आदान प्रदान था वो आसान हो गया। लेकिन बाद में यातायात के बाद में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी ने तो इसमें बहुत ज्यादा तीव्रता ला दी है। राजनीतिक भी है, कहीं ना कहीं ये राजनीतिक बोलते हैं इसको साम्राज्यवाद, राजनीतिक। अब विकासशील देश ना चाहते हुए भी वैश्वीकरण, उदारीकरण, निजीकरण को अपनाने के लिए मजबूर हुए, जैसे भारत के साथ भी हुआ। अंतर्राष्ट्रीय संगठन है तो उनसे भी वैश्वीकरण को बढ़ावा मिला है। सबसे बड़ा यूएनओ यूएन है, संयुक्त राष्ट्र संघ है। तो इसके अलावा और बहुत सारे सैकड़ों ऐसे संगठन हैं जो इंटरनेशनल लेवल पर काम करते हैं। और सबसे बड़ा योगदान रहा है वो क्या है? पार राष्ट्रीय निगम, पार राष्ट्रीय निगम, multinational company, multinational company NSC का सबसे बड़ा योगदान रहा है। आज जो कोका कोला भारत में नहीं पिया जाता है, पूरी दुनिया के लगभग लगभग देशों में कोई एक आधा देश बचता होगा जिन पे नहीं किया जाता है। नेशनल कॉफी ये सब जगह चलती है। तो ये ऐसी कंपनियां हैं जिनका पूरी दुनिया के अंदर विस्तार है। और ऋण संकट है वो भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, इसकी तो हम चर्चा कर ही चुके हैं। भारत में भी वैश्वीकरण का मुख्य कारण क्या था? ये आर्थिक संकट या ऋण संकट ही था। उदारीकरण से और निजीकरण से इसको बढ़ावा मिला।